मूवी की शुरुआत एक बहुत ही भयानक रात से होती है, जहां पर हमें एक घर दिखाया जाता है। उस घर में से एक लड़का किसी किलर से बचने की कोशिश करता है, जो उस घर के सभी मेंबर्स को मार चुका होता है और अब वो उस लड़के को भी मारने के लिए ढूंढ रहा होता है। तभी वो लड़का एक बेड के नीचे जाकर छुप जाता है, मगर वो किलर उस बेड को उठाकर उस लड़के को भी जान से मार देता है। फिर अगले दिन सुबह हमें एक लड़का दिखाया जाता है जिसका नाम Charley होता है, जो अपनी मदर के साथ एक घर में रहता है। लेकिन उसकी मदर अपने नए पड़ोसी से बहुत परेशान होती है, क्योंकि उनका पड़ोसी अपने घर का पूरा कचरा बाहर और उनके घर के सामने फेंक देता था। इतने में ही Charley के कॉलेज का टाइम हो जाता है और Charley अपनी फीमेल फ्रेंड के साथ कॉलेज आ जाता है। और काफी दिनों से Charley एक बात नोटिस करता है कि उसका एक फ्रेंड कई दिनों से एब्सेंट है। फिर Charley अपने दूसरे फ्रेंड से ये बात शेयर करता है। उसका फ्रेंड भी Charley को कहता है कि उसका मोबाइल भी कुछ दिनों से बंद ही आ रहा है और मुझे तो ऐसा लगता है कि उसे कुछ हो गया है। फिर Charley कहता है कि कॉलेज के बाद हमें उसे ढूंढने के लिए जाना चाहिए। फिर Charley की मदर अपने उस नए पड़ोसी से बात कर रही होती है जिसका नाम Jerry था, और इतने में ही Charley और उसकी फीमेल फ्रेंड भी वहां आ जाते हैं। फिर Charley की मदर Jerry को Charley और उसकी फीमेल फ्रेंड से इंट्रोड्यूस कराती है। फिर कुछ देर बात करके वो सब वहां से चले जाते हैं और Charley की मदर को Jerry एक बहुत अच्छा इंसान लगता है। फिर उसके बाद Charley और उसका फ्रेंड अपने मिसिंग फ्रेंड के घर उसे ढूंढने के लिए जाते हैं, मगर उसके घर पर उन्हें कोई भी नहीं मिलता, इसलिए वो वापस चले जाते हैं। फिर Charley के फ्रेंड को वहां एक लड़का परेशान करने लगता है, इसलिए Charley का फ्रेंड उससे बचने के लिए Jerry के घर में घुस जाता है और वहां एक स्विमिंग पूल में गिर जाता है। उसी वक्त वहां पर Jerry भी आ जाता है और Charley का फ्रेंड उससे हेल्प मांगता है कि प्लीज मुझे बचा लो। फिर Jerry भी उसकी हेल्प करने के लिए स्विमिंग पूल में आ जाता है और Jerry अचानक से एक vampire बन जाता है और Charley के फ्रेंड को मारकर उसका खून पी लेता है। फिर Charley और उसकी फीमेल फ्रेंड उसके घर पे बैठे होते हैं और तभी Charley अपनी विंडो से Jerry को अपने किसी फीमेल फ्रेंड से बात करते हुए देख लेता है और अपनी फीमेल फ्रेंड से कहता है कि Jerry आज मुझे कुछ ठीक नहीं लग रहा, इसलिए Charley Jerry पर पूरी नजर रखता है। फिर अगले दिन Jerry के साथ उसकी फीमेल फ्रेंड को ना देखकर Charley को उस पर शक हो जाता है और वो Jerry के घर में घुसकर उसकी फ्रेंड को ढूंढने की कोशिश करता है। फिर Charley को बहुत से सीक्रेट रूम दिखते हैं, उनमें से एक रूम में Jerry की फीमेल फ्रेंड भी होती है। फिर Charley उस लड़की को उस रूम से बाहर निकालने की कोशिश करता है, मगर वो रूम लॉक होने के कारण नहीं खुलता। इतने में ही वहाँ Jerry आ जाता है और Charley जल्दी से किसी रूम में छुप जाता है। Jerry आते ही अपनी फीमेल फ्रेंड के रूम को खोलकर उसका खून पीने लगता है और Charley ये सब अपनी आंखों से देखकर बहुत डर जाता है, क्योंकि उसने वैम्पायर्स को सिर्फ मूवी में देखा होता है, मगर आज उसके सामने ही vampire खड़ा होता है जो कि उसका पड़ोसी है। फिर Charley अपने घर आकर अपनी मॉम को कहता है कि आप प्लीज Jerry से दूर रहिए। Charley अपनी मॉम को सच बताना चाहता है, मगर बता नहीं पाता, क्योंकि उसे पता होता है कि बिना सबूत के उसकी मदर उसकी बात पर यकीन नहीं करेगी। फिर Charley एक vampire हंटर से टाइम लेकर उससे मिलने जाता है।
उस vampire हंटर का नाम पीटर होता है और पीटर एक काफ़ी फेमस vampire हंटर होता है और Charley को पीटर पर पूरा बिलीव हो जाता है कि वो Jerry को मारने में उसकी हेल्प करेगा। फिर Charley पीटर से मिलकर उसको सारी बात बताता है, मगर पीटर उसकी बातों को मजाक समझता है। पीटर को ये सब बातें सिर्फ बनी बनाई कहानियाँ लगती हैं, मगर फिर भी पीटर Charley को कहता है कि अगर वो सच में एक vampire है तो उसे कभी भी अपने घर में इनवाइट मत करना, क्योंकि वैम्पायर्स किसी की परमिशन के बगैर किसी के घर नहीं जा सकते। दूसरी तरफ Jerry एक एक करके सबको अपना शिकार बनाता जा रहा होता है और वक्त के साथ बहुत ही ज़्यादा खतरनाक बनता जा रहा था। फिर Charley की फीमेल फ्रेंड उसके घर आती है और Charley का बदला हुआ बिहेवियर देखकर उससे पूछने लगती है कि तुम्हें क्या हो गया है और तुम इतनी अजीब सी हरकतें क्यों करने लगे हो। फिर Charley अपनी मदर और अपनी फ्रेंड को बताता है कि Jerry एक vampire है और मैंने अपनी आंखों से Jerry को किसी लड़की का खून पीकर उसे मारते हुए देखा है। उसी वक्त Jerry उनके घर के बाहर आकर Charley की मदर से कहता है कि मुझे घर के अंदर आने के लिए इन्वाइट करें, मगर Charley अपनी मदर को ऐसा करने से रोक देता है और Charley की मदर अंदर से ही Jerry को वहां से जाने के लिए कहती है। फिर Jerry वहां से जाने लगता है और अचानक से वो Charley के गार्डन में जाकर ज़मीन को खोदने लगता है। वो Charley के घर के गैस के पाइप निकालकर उसमें आग लगा देता है, जिसकी वजह से Charley की पूरी घर में आग लग जाती है, लेकिन किसी तरह वो तीनों उस आग से बच जाते हैं। फिर Jerry उधर आके उनसे कहता है कि अब तो उनका घर ही नहीं रहा, इसलिए मुझे अब किसी की इनविटेशन की ज़रूरत नहीं। फिर वो तीनों वहां से अपनी गाड़ी में भाग जाते हैं, लेकिन Jerry उनकी जान इतनी आसानी से छोड़ने वाला नहीं था। फिर Jerry भी अपनी गाड़ी लेकर उनका पीछा करने लगता है। फिर अचानक से वो अपनी गाड़ी Charley की गाड़ी के सामने लाकर खड़ी कर देता है और खुद बाहर आकर खड़ा हो जाता है, मगर Charley की मदर अपनी गाड़ी को नहीं रोकती और Jerry के ऊपर अपनी गाड़ी चला देती है, लेकिन इससे Jerry उनकी गाड़ी के नीचे आ जाता है। इसी वजह से वो उनकी गाड़ी में भी घुसने की कोशिश करता है, मगर तभी एक दूसरी गाड़ी Charley की गाड़ी में आकर घुस जाती है और Charley अब कहीं भी आसपास नजर नहीं आ रहा होता। फिर दूसरी गाड़ी वाला आदमी अपनी गाड़ी से बाहर आता है और अचानक से Jerry भी Charley की गाड़ी के नीचे से बाहर आता है और वो भी अपने पूरे vampire रूप में आ जाता है। फिर Jerry उस दूसरी गाड़ी वाले आदमी के पास जाकर उसका खून पीकर उसे मार देता है। फिर Charley Jerry को एक क्रॉस दिखाकर डराने की कोशिश करता है, मगर इससे Jerry को कुछ फर्क नहीं पड़ता और Jerry उस क्रॉस को ही जला देता है और Charley को मारने वाला होता ही है कि Charley की मदर Jerry में एक लकड़ी घुसा देती है और Jerry बहुत तड़पने लगता है। लेकिन Charley जानता था कि Jerry दोबारा अपने vampire रूप में आ जाएगा, इसलिए वो तीनों वहां से निकल जाते हैं। और फिर Charley उस vampire हंटर पीटर के पास जाकर उसे सारी बात बताता है। फिर पीटर Charley से बोलता है कि सॉरी, मैंने उस दिन तुम्हारी बात पर बिलीव नहीं किया था। और वो Charley को बताता है कि काफ़ी सदियों से vampire भी इस दुनिया में पाए जाते हैं और ये vampire सारे इंसानों को अपने जैसा ही बनाना चाहते हैं। तभी अचानक से पीटर के घर एक आदमी पार्सल लेकर आता है जिसे Charley ने एक vampire बना दिया होता है। उसे देखते ही पीटर डर जाता है और एक रूम में जाकर खुद को बंद कर देता है। तब Charley और उसकी फीमेल फ्रेंड वहां से अपनी जान बचाने के लिए भागते हैं और Charley का वो vampire फ्रेंड उन दोनों के पीछे पड़ जाता है। फिर Charley अपनी फीमेल फ्रेंड को वहां से भागने को कहता है और उस vampire को अपने पीछे लगा देता है और अब Charley और उसकी फ्रेंड अलग अलग हो जाते हैं।
फिर वहाँ अचानक से Charley की फीमेल फ्रेंड के सामने Jerry आ जाता है। तभी Charley की फीमेल फ्रेंड की नज़र एक होली वाटर पे पड़ती है और वो उस होली वाटर को Jerry के फेस पर फेंक देती है, जिससे Jerry का फेस जलने लगता है और Charley की फ्रेंड वहाँ से भाग जाती है। दूसरी तरफ Charley का vampire फ्रेंड Charley को नीचे गिरा देता है और Charley को काटने वाला होता ही है कि Charley की फीमेल फ्रेंड वहाँ आकर उस vampire पर एक हथियार से वार करती है, जिससे वो vampire दूर जाकर गिर जाता है। और फिर Charley एक लकड़ी को अपने vampire फ्रेंड के दिल के आर पार कर देता है और Charley का वो vampire फ्रेंड वहीं मर जाता है और वो दोनों वहाँ से भाग जाते हैं और वहाँ से भागकर एक क्लब की पार्टी में आ जाते हैं जहाँ पर बहुत सारे लोग होते हैं और उनका पीछा करते हुए Jerry भी वहाँ उस पार्टी में आ जाता है। फिर बहुत ही ज़्यादा क्राउड होने की वजह से Charley और उसकी फ्रेंड अलग हो जाते हैं और Jerry Charley की फीमेल फ्रेंड पकड़ लेता है और उसका खून पी लेता है और इसे लेकर वहाँ से चला जाता है। फिर Charley वहाँ से सीधा vampire हंटर के पास आता है और उस पर बहुत गुस्सा करता है और कहता है कि तुमने हमें मरने के लिए अकेला छोड़ दिया। फिर Charley कहता है कि चलो छोड़ो इस बात को, कोई बात नहीं, मगर अब हमें किसी तरह Jerry को मारना ही होगा, वरना और भी बहुत लोगों को मारकर वो अपना शिकार बनाता रहेगा। फिर पीटर Charley को बताता है कि हमें Jerry को मारने के लिए पहले उसे जलाना होगा, जिसकी वजह से वो कमज़ोर हो जाएगा, और फिर एक नोकदार लकड़ी को उसके दिल के आर पार करना होगा जिससे वो मर जाएगा। और जैसे ही Jerry मर जाएगा वो सारे लोग बच जाएंगे जिससे उसने vampire बनाने के लिए रखा होगा। फिर Charley पीटर से कहता है इसका मतलब मेरी फ्रेंड अभी भी बच सकती है, और Charley कहता है कि मैं तो Jerry को नहीं छोड़ूंगा, उसे मार कर ही रहूंगा। और पीटर से कहता है कि मैं तो Jerry को जला दूंगा, मगर उसके दिल में नोकदार लकड़ी को आर पार करने का काम तुम करोगे। पीटर को पता था कि Charley अकेला ऐसा नहीं कर सकता था, इसलिए वो Charley की हेल्प करने के लिए राजी हो जाता है। फिर अगले दिन Charley कुछ ज़रूरी हथियार लेकर Jerry के घर आ जाता है और पीटर भी Charley की हेल्प करने के लिए Jerry के घर अपने हथियार लेकर आ जाता है। फिर उन्हें Charley की फीमेल फ्रेंड के रोने की आवाज़ आती है और वो दोनों उस आवाज़ को फॉलो करते हैं और पीटर अचानक से एक बेसमेंट में गिर जाता है और इतने में ही Jerry वहां आकर पीटर पर अटैक कर देता है। फिर Jerry वहां पर अपना खून गिराकर अपने सारे वैम्पायर्स को जिंदा कर देता है और वो सारे वैम्पायर्स धीरे धीरे ज़मीन से बाहर आने लगते हैं। अब पीटर वहां बुरी तरह से फंस जाता है और दूसरी तरफ Charley को अपनी फीमेल फ्रेंड भी मिल जाती है जो बिल्कुल ठीक लगती है, मगर Charley के पास आते ही वो एक vampire बन जाती है और Charley को मारने की कोशिश करती है, मगर Charley एक नोकदार लकड़ी अपनी फ्रेंड के आर पार कर देता है, लेकिन उसकी फ्रेंड को कोई फ़र्क नहीं पड़ता क्योंकि Charley वो नोकदार लकड़ी उसके दिल के आर पार नहीं करता, बस उसके शरीर के आर पार करता है। फिर उसके बाद Charley पीटर को बचाने के लिए वहाँ बेसमेंट में आ जाता है और देखता है कि सारे vampire पीटर को मार रहे होते हैं। फिर Charley ऊपर की तरफ एक गोली चलाता है जिससे वहाँ पर सूरज की रोशनी आ जाती है, जिससे वो सारे वैम्पायर्स जलने लगते हैं और वहाँ से भाग जाते हैं। पीटर अभी जिंदा तो था ही मगर काफी जख्मी हो चुका था और इतने में ही वहाँ पर Jerry आ जाता है और कहता है कि वेलकम टू Fright Night, और Charley से कहता है कि कुछ ही देर में उसकी फ्रेंड भी पूरी तरह से vampire बन जाएगी।
और तब Charley एक बात नोटिस करता है कि Jerry भी एक vampire है, इसलिए वो भी सूरज की रोशनी से डर रहा है। तभी अचानक से Charley अपने फेस पर मास्क और ग्लासेस लगा लेता है और खुद को एक सूट पहनकर कवर कर लेता है और वो अपना पूरा प्लान पीटर को भी समझा चुका होता है। तभी वो खुद को आग लगाकर Jerry की तरफ जाने लगता है और उसको पकड़कर एक हुक के जरिए Jerry को खुद से बांध लेता है और Jerry जलने की वजह से तड़प कर खुद को आज़ाद करने की बहुत कोशिश करता है, मगर Charley से अलग नहीं हो पाता। Charley के प्लान के मुताबिक Jerry को पहले जलाना था, इसलिए Charley उसे पहले जलाता है। फिर पीटर अपने पास पड़ी गन से ऊपर की तरफ शूट करता है, जिसकी वजह से उस रूम में हर जगह पर सूरज की रोशनी फैल जाती है। इसी वजह से Jerry बुरी तरह से जलने लगता है और तभी पीटर एक नोकदार लकड़ी Charley को देता है और Charley वो नोकदार लकड़ी Jerry के दिल के आर पार कर देता है, जिससे Jerry धीरे धीरे डस्ट में बदलता हुआ एकदम से फट जाता है और मर जाता है। और उसके मरते ही वो सारे लोग बच जाते हैं जो अभी तक vampire नहीं बने थे। Charley ने Jerry को मारकर पीटर और अपने दोनों फ्रेंड्स को भी बचा लिया था और यही मूवी एंड हो जाती है।